सर्दी की सुरुवात के साथ ही शहर में थेपडा गेवर बनने लगे हैं और सुहानी सर्दी में शहर गेवरों की मिठी कुस्पु से महक उड़ता है आम तोर पर सभी मिठाएं पूरे देश और प्रदेश में बनती और बिकती है लेकिन चुरु का थेपडा गेवर का अगर आपको स्वाज चेकना है तो आपको इसके लिए चुरु ही आना होगा तेपडा गेवर विक्रेता बताते हैं कि ये गेवर चुरु तैसिल और इसके कुछ आसपास के आलाकों में तो बनता हुआ और बिकता हुआ आपको नजर आ जाएगा लेकिन सुरु से बाहर आपको ये गेवर नहीं मिलेगा चुरु में जैसे जैसे सर्दी अपने परवान चरती है वैसे वैसे इस गेवर की बिक्री भी बढ़ जाती है और मेहज डेड महिले में ही ये गेवर लोगों का स्वाथ बढ़ाता है शहर के कानहा मिश्टान बंढ़ार के परमेसुर लाल सेनी बताते हैं कि दिसंबर माहर से गेवर बनाने का कारिया सुरू करते हैं जो कि मकर संकरांती तक चलता है थेपड़ा गेवर के कारिगर परमेस्वलाल सैनिंब बताते हैं कि थेपड़ा गेवर दो तरह के बनते हैं एक देशी सुध गी का और एक डालला गी का देशी गी के थेपड़ा गेवर के दाम डालडा से दूगने हैं और उनके यहां दोनों तरह के वाय गेवर तयार करवाते और बेशते हैं डालडा गी के गेवर के दाम 160 प्रती किलो है तो देशी गी के थेपडा गेवर के दाम 320 प्रती किलो है गेवर विक्रेता बताते हैं कि दो तरह के गेवर बनाते हैं एक बबर गेवर और दूसरा थेपडा गेवर उन्होंने बता कि आम तोरपर बबर गेवर आपको प्रदेश के सभी जीलों में बनता हुआ और बिकता हुआ नजर आ जाएगा लेकिन थेपडा गेवर सिर्फ चूरू में ही बनता है इसको प्रदेश के लावा आस पास के दसक्रम के लिए इन बनता हुआ पार्त में तो अमारे जानकारी में कही नहीं बनता हुआ चूरू के लावा आप 10 किमेटर जाओ तो आस पासी गाओं के लिए से सदासमें के लिए इन बनती है सदासमें के लिए थे बड़ा के लिए आस पासी कहीं नहीं बनती है